नमस्कार वन इंडिया हिंदी में आपका स्वागत है रेडियो पर क्रिकेट मैच बश्पन की याद आने लगती है एक वक्त था जब टीवी की दुनिया बहुत छोटी थी तब इंटरनेट इतना विक्सित नहीं हुआ था सिर्फ रेडियो ही एक मात्र माध्यम था जो लोगों को आपस में जोड़े होए रहता था चाहे गीत सुनना हो या क्रिकेट मैच हर किसी के बश्पन का एक एहम हिस्सा रहा है रेडियो आज भी देश का कुछ हिस्सा रेडियो पर क्रिकेट मैच सुनता रहा है हाला कि गिंती में कम होंगे क्योंकि इंटरनेट का जमाना आ गया है लेकिन रेडियो ने क्रिकेट की दुनिया में क्रांती ला दी एहम योगदान रहा है रेडियो का लेकिन क्या आपको पता है क्रिकेट रेडियो कमेंटरी के शुरुआत कब और कैसे हुई आज हम आपको इस वीडियो में बताने जा रहे हैं क्रिकेट में रेडियो कमेंटरी के इतिहास के बारे में साल 1922 में पहली बार अस्ट्रेलिया में चार्ल्स बैनरमन की याद में हुए मुकाबले में कॉमेंटरी शुरू हुई थी सिडनी क्रिकेट ग्रॉण में हुए इस मुकाबले में लियोनल वॉट ने कमेंटरी की थी इसके बाद साल 1927 में बीबीसी ने इंग्लेंड और वेल्स के बीच हुए रग्भी मुकाबले की कमेंटरी टेडडी वकेम से करवाई थी जबकि रेडियो कमेंटरी का पहला प्रसारण 11 जून 1927 को इंग्लेंड के लॉट्स में किया गया था लॉट्स के इतिहासिक मैदान में 11 जून 1927 को मिडिल सेक्स और नौटिंगम शायर के बीस तीन दिब से मुकाबले का आखो देकाल रेडियो के माध्यम से प्रसारित किया गया था जो कि उस वक्त खुब लोगप्रिय हुआ था और लोगों ने इसे खुब सुना भी था लॉट्स में शुरू हुई थी बीबीसी की ये पहली क्रिकेट कमेंटरी थी जो की चार हिस्सों में बटी थी गिलिंग हैम लगवग आधा घंटा माइक्रोफोन पर कमेंटरी करने में सफल रहे थे हाला कि इसके बाद बीबीसी को खुब आलूचना भी जिलनी पड़ी थी क्रिकेट कमेंटरी करने के बीबीसी के फैसले पर उस वक्त डेली हरेल्ड ने ये कहते हुए बीबीसी का मजाक उड़ाया था कि आने वाले दिनों में वे शत्रंज और बिलियर्स की कमेंटरी करना शुरू ना कर दे बाबजू दिसके अस्ट्रेलिया में बीबीसी को बखोभी साथ मिला और फैमस होता चला गया दुसरी और अगर भारत में रेडियो कमेंटरी की में बात करूँ तो साल 1950 के अन तक इसकी शुरूआत हो चुकी थी रवी चतुरवेदी और जस्देव सिंग 60 और 70 के दशक में बत और कमेंटेटर अपनी पहचान बना चुके थे बाद में मनिश देव सुसिल दोशी भी आए जिनोंने रेडियो क्रिकेट कमेंटरी में अपनी पहचान बनाए 2000 के दशक से पहले रेडियो की क्रिकेट में अच्छी खासी पकड़ थी लोग खुब सुना करते थे मगर टीवी की रंगिन दुनिया और इंटरनेट आने के बाद रेडियो कमेंटरी कहीं न कहीं गुम होती चली गई खैर तो ये था क्रिकेट में रेडियो कमेंटरी का कुछ इतिहास आपको ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताए साथ ही One India Hindi YouTube चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यबाद